Greater glory of God. इस परिवार में आप सभी लोगों को जो बारंबार हमारे इस चैनल के द्वारा ईश्वरीय प्रेम का अनुभव करते आ रहे हैं और इसको सब्सक्राइब किए हैं, इसका मेंबर बने हैं, और जो आप पहली बार भी आए होंगे या बार बार आए हैं और कभी सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आप सभी को हमारे इस चैनल के अन्य जितने भी सदस्य जो इसके पर्दे के पीछे रहकर कार्य करते हैं, उन सभी लोगों की और मेरी ओर से आप सभी को हैप्पी क्रिसमस। ईश्वर आप सभी को आशीर्वाद देते रहें। इस महत्वपूर्ण त्योहार के बारे में हम बहुत सारी बातें मनन करते आए हैं। हम नवरोजी प्रार्थना किए और भी बहुत सारी तैयारियां हम करते आ रहे हैं। और त्योहार आज जब हम क्रिसमस के बारे में बात करते हैं तो अधिकांश हम बाहरी चीजों को केवल देखते हैं। जरूर ये सब चीजें जरूरी हैं, लेकिन आज हम एक दो बातें जो क्रिसमस में हमें थोड़ा सा ध्यान रखने के लिए जरूरत है, इन बातों पर हम थोड़ा सा मनन करते हैं। सबसे पहला है, क्रिसमस ईश्वर के प्रेम के बारे में है। यूहन्ना अध्याय तीन पद संख्या सोलह में हम पढ़ते हैं, ईश्वर ने संसार से इतना प्यार किया कि उसने उसके लिए अपने इकलौते पुत्र को दे दिया, अर्पित कर दिया। जब हमें कोई गिफ्ट देते हैं, तोहफा देते हैं, उसको अच्छे से कोई कागज से लपेट कर हमें देते हैं, रैपर में पूरा रैप करके हमें देते हैं। जब हम उसको खोलने लगते हैं, हमें धीरे धीरे उसके अंदर जो गिफ्ट है वो हमें देखने को मिलता है और हम आनंदित होते हैं। यह आपके साथ भी जरूर होता है, मेरे साथ भी हुआ है। इसके द्वारा मैं क्या कहना चाह रहा हूं, सामान्य रूप से हम ईश्वरीय प्रेम को क्रूस के साथ हम मिलाकर हम देखते हैं कि हम कहते हैं कि ईश्वर के प्रेम को देखने के लिए, समझने के लिए हमें क्रूस को देखने की जरूरत है। जरूर वो उसकी पूर्णता है, लेकिन जब कोई हमें गिफ्ट देते हैं हम उसको देख के ही आनंदित हो जाते हैं। यही होता है प्रभु यीशु के जन्म पर। ये जो बालक का जन्मोत्सव हम मना रहे हैं, एक प्रकार से रैपर में रैप करके इसको लपेट कर हमारे हाथ में दिया गया है। हमें इसको खोलकर इसको अपनाने की जरूरत है। हम धीरे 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 इसको खोलकर हमें अंदर क्या है ये सबको देखने की जरूरत है। तो ये जो बालक हमें दिख रहा है चरणी में, एक साधारण बालक नहीं, ये ईश्वर का प्रेम है। ईश्वर अपने प्रेम को पूर्ण रूप से समेट कर हमारे हाथ में एक बालक के रूप में दे दिए। ये ईश्वर का प्रेम है। इस प्रेम को हम चरणी में छोड़कर ना जाएं, हम अपने अपने हृदय में इस बालक को जगह दें। जब हमें कोई हमारे प्रिय व्यक्ति कोई गिफ्ट देता है, हम उसको कहीं किसी को दिखाने के लिए केवल नहीं रखते हैं, उसको हम अपने हृदय में भी रखते हैं। हम उनके उस गिफ्ट को हम अपनाते हैं और उसके लिए एक विशेष स्थान पर रखकर हम उसके साथ अपने रिश्ते को और भी मजबूत करते हैं। और उसी प्रकार प्रभु यीशु का जन्मोत्सव हमारे लिए जो तोहफे के रूप में पिता इस गिफ्ट को भेजे हैं, इस गिफ्ट को खोलकर देखें। सबसे पहले उसको अपनाएं, स्वीकार करें। दूसरी बात है, हम सामान्य रूप से जब क्रिसमस के बारे में सोचते हैं, हम सोचते हैं कि ये केवल यीशु का जन्मोत्सव है बस, और इसमें धूमधाम से नाच गान सब होना चाहिए, बहुत जरूरी। लेकिन इस पर एक बात को हमें ध्यान में रखने की जरूरत है। मैं आपको ले जाना चाहूंगा उत्पत्ति ग्रंथ अध्याय तीन में, जब आदम और हेवा पाप किए और ईश्वर के दोस्ती, ईश्वर के साथ उनके रिश्ते को तोड़ दिए और ईश्वर के दुश्मन बन गए। ईश्वर और मनुष्य के बीच में दुश्मनी उत्पन्न हुई, मनुष्य ईश्वर से अलग कर दिया गया। और अभी क्रिसमस में क्या होता है, ईश्वर अपने पुत्र को हमारे बीच में भेजकर हमसे दोस्ती करना चाहते हैं। आपके घर में क्या यह घटना नहीं हुई कभी, जब आपके और पड़ोसी के बीच में लड़ाई झगड़ा होती है, बड़े लोग बातचीत नहीं करते, बच्चे चुपके चुपके कहीं कहीं बात कर लेते हैं, और यदि मान लीजिए आप दोनों में से जो बड़ा व्यक्ति है वो अपने एक बेटे को दूसरे के घर में भेजकर यदि कहें मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूं, दुश्मनी हम भूलना चाहते हैं, हम एक हो जाएं, हमारे बीच की ये जो लड़ाई है, ये जो दुश्मनी है, मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं चाहता हूं कि हम पहले जैसे दोस्ती में रहें, हम संबंध में रहें, हम रिश्ते में रहें। यही हुआ जब ईश्वर का पुत्र मानव बनकर हमारे बीच में आए। हमारे और ईश्वर के बीच में जो खाई थी, जो गैप था, जो दुश्मनी थी, ईश्वर उसको भूलकर अपने पुत्र को हमारे बीच में भेजे। हमें ये बताने के लिए वे हमसे प्यार करते हैं, ये बताने के लिए कि ईश्वर हमारे साथ दोस्ती करना चाहते हैं, प्यार करना चाहते हैं। क्रिसमस वही बताता है। जब हम चरणी में उस बालक को देखें, हम ईश्वर के इस महान प्रेम को देखें। तीसरी बात है, यहां इस बालक के जन्म के द्वारा स्वर्ग और पृथ्वी एक हो गए। ये हम बार बार सुनते हैं, लेकिन उसकी गहराई को हम समझ नहीं पाते हैं। स्वर्ग और पृथ्वी का एक हो जाना, ईश्वर हमारे बीच में आए हमारे साथ जीने के लिए। हम कितने अयोग्य हैं, कितने पापी हैं, फिर भी ईश्वर हमारे बीच में आए हमारे साथ जीने के लिए, हमारे साथ रहने के लिए। वो इस व्यक्ति में प्रकट होता है, इस बालक में प्रकट होता है। इस बालक एक व्यक्ति जिसमें दोनों स्वभाव हैं, ये पूर्ण रूप से ईश्वर और पूर्ण रूप से मनुष्य। इस व्यक्ति में ही ईश्वरीयता और मानवता एक हो गए, स्वर्ग और पृथ्वी इनमें एक हो गए। कितने महान शिशु हैं, कितने महान बालक है ये, जो स्वर्ग और पृथ्वी को, ईश्वरीयता और मानवता को अपने में ही समेट कर एक कर दिए।
इसको हम मनाएं, इसको हम मनाएं, आनंदित हो जाएं, नाचें, गाएं, खुशी मनाएं। वही है क्रिसमस। चौथी बात है, हमें क्या करना चाहिए। हम सामान्य रूप से कोई बर्थडे पार्टी में जाएं तो हम इस बात पर ध्यान देते हैं कि हम क्या गिफ्ट ले जाएं उनके लिए। और यह है यहां एक पहला एक जन्मदिन या पहला एक जन्मोत्सव जिसमें हमें गिफ्ट देने की जरूरत नहीं, हमें लेने की जरूरत है। हम इसको दें तो क्या दें, हमारे पास ऐसा क्या है जो हम उनको दे सकते हैं? वो हमें देने आए, यही तो खुशी है, यही तो क्रिसमस। वो हमसे कुछ लेने नहीं आए, हमें देने आए। संत पौलुस रोमियो को लिखते हुए कहते हैं, ईश्वर अपने इकलौते पुत्र को ही दे दिए, क्या उनके साथ हमें सब कुछ नहीं देंगे? क्या कुछ बचाए रखेंगे? अपने पुत्र को ही दे दिए। जब आप चर्च जाएं, आप ध्यान दीजिए आप चर्च से क्या लेकर आ रहे हैं वापस। आप क्रिसमस मनाने जाएं तो आप ध्यान दीजिए आप कौन सा तोहफा लेकर, यीशु से कौन सा गिफ्ट लेकर आप आ रहे हैं। और इस पर और एक बात ध्यान दीजिए, यीशु आपके साथ आपके घर में निवास करना चाहते हैं। केवल थोड़ा सा गिफ्ट केवल नहीं, उस ईश्वर को ही हमारे घर में लेकर आने का एक अवसर है। वो आना चाहते हैं हमारे घर में, वो हमारे घर में आना चाहते हैं। हम सामान्य रूप से उनके तोहफा, उनका गिफ्ट केवल चाहते हैं, लेकिन यहां ईश्वर स्वयं एक गिफ्ट बनकर आए हैं आपके साथ रहने, मेरे साथ रहने। क्या हम इनको अपने घर लेकर आएंगे? प्रकाशना ग्रंथ में यीशु कहते हैं, मैं द्वार पर खड़े होकर खटखटाता हूं, जो मेरी आवाज सुनकर मेरे लिए द्वार खोलेगा, मैं उसके हम भीतर आकर उसके साथ भोजन करूंगा और वह मेरे साथ। वही प्रभु जो यहाँ बालक के रूप में जन्मे, वही आज भी हमारे हृदय द्वार के सामने, हमारे परिवार के द्वार के सामने खड़े होकर खटखटा रहे हैं, मेरे लिए स्थान दो। मरियम और योसेफ इस बच्चे को जन्म देने के लिए घर घर खटखटाए, उन्हें कहीं भी जगह नहीं मिली। वही स्थिति आज भी प्रभु की है। इस प्रभु को, इस गिफ्ट को हम अपने घर लेकर आए। पांचवी बात है, यह और कोई नहीं, यह और कोई नहीं, हमारे बड़े भाई हैं, हमारे बड़े भाई हैं ये यीशु। वो हमें अपने भाई बहन बना लिए। ये हमारे परिवार का त्योहार है, ये परिवार का त्योहार है, ईश्वरीय परिवार का त्योहार है। हम खुशी मनाएं, इसलिए केवल नहीं कि ईश्वर इंसान बन गए, इसलिए कि ईश्वर हमें, हम मनुष्यों को ईश्वरीय परिवार में सम्मिलित कर दिए। इसलिए संत योहन अपने सुसमाचार में लिखते हैं, जितनों ने इसे अपनाया उन सबों को उसने ईश्वर की संतति बनने का अधिकार दिया। हम सभी ईश्वर की संतति हैं, हम सभी ईश्वर के संतान हैं।
हम उनके पुत्र पुत्रियां हैं, तो हमारे ये बड़े भाई हैं। संत पौलुस रोमियों को लिखते हुए अपना पत्र अध्याय आठ पद संख्या उनतीस तीस में कहते हैं, ईश्वर हमें अपने पुत्र के प्रतिरूप में परिवर्तित करना चाहते हैं, बदलना चाहते हैं, ताकि वो इस प्रकार उस ईश्वरीय परिवार में बहुत सारे भाई बहनों के पहलौठे हों, इस ईश्वरीय परिवार के पहलौठे हैं। और आप और मैं इस परिवार के छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे हैं। तो हम खुशी मनाएं। जब आप क्रिसमस मनाएं, आप भूल मत जाइए, यीशु को वहां केक काटने के लिए बुलाइए। हम क्रिसमस में उन्हें वहां सेंटर पर रखें, ये उनका जन्मदिन है, उनका जन्मदिन है, लेकिन खुशी हमारी, उनके लिए केवल नहीं, हमें भी खुशी, आनंद वो प्रभु लेकर हमारे लिए आए। हम जोरदार मनाएं। और मैं आप सभी को पुनः एक बार इस महान त्योहार की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। और हमारा यह आने वाला ये जो नया वर्ष हमारे लिए इस बालक के साथ हो, हमारे इस बड़े भाई के साथ हो, और हमारा जीवन ईश्वरीय बन जाए। आनंदित होकर खुशी मनाइए। आप सभी को पुनः एक बार हैप्पी क्रिसमस।